अपना वजन कम करना एक मुश्किल काम है, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा आसान बना देता हूं ताकि आप अपने वजन कम करने वाले बन जाए। नंबर वन, डाइटिंग। डाइटिंग से आपके जहन में आता है कि कम खाना पड़ेगा, जिसकी वजह से 90% लोग डाइटिंग स्टार्ट ही नहीं करते। नंबर टू, और फिर जहन में आता है कि डाइटिंग का सामान तो अलहदा से लेना पड़ता है और वो बड़ा महंगा होता है, तो हमारे पास तो इतना बजट ही नहीं है। नंबर थ्री, फिर जहन में आता है कि fat burner, weight loss drops, weight loss tablets ये अलहदा से लेने पड़ेंगे और इसके पैसे अलहदा से निकालने पड़ेंगे। नंबर फोर, फिर ज़हन में आता है कि जो हमारी जिंदगी में एंजॉयमेंट चल रहा था, कभी बाहर से खाना खाने का तो कभी अंदर से खाना खाने का तो कभी किसी के पल्ले से खाना खाने का, वो एंजॉयमेंट तो खत्म हो जाएगा। नंबर फाइव, फिर ज़हन में आता है कि सारे टेस्टी खाने छोड़कर हमें सिर्फ फीके खाने खाने पड़ेंगे। नंबर सिक्स, फिर ज़हन में आता है कि घर में जितना मर्जी मजेदार खाना बनाओ हमें तो फीका ही खाना पड़ेगा। नंबर सेवन, दही भल्ले, फ्रूट चाट, चना चाट, गोलगप्पे छोड़ने पड़ेंगे। नंबर एट, अगर किसी ने दावत पे बुलाया तो उससे माजरत करनी पड़ेगी। नंबर नाइन, कोक, पेप्सी, स्प्राइट और डब्बे वाला जूस को देखना भी नहीं है, कहीं नीयत ना खराब हो जाए। नंबर टेन, वॉक अलहदा से करनी पड़ेगी और exercise अलहदा से करनी पड़ेगी। अब मैं बनाता हूं आपके लिए इसको आसान। नंबर वन, डाइटिंग में आपको कम नहीं खाना पड़ता, ये मैटर करता है कि जो आप खा रहे हैं वो किस मटीरियल का है। नंबर टू, डाइटिंग में आपको पूरा दिन भूखा नहीं रहना पड़ता, ये मैटर करता है कि कितने वक्फे से कौन सी चीज और कैसे खा रहे हैं। नंबर थ्री, चिकन को बॉइल्ड करके तो खा रहे हैं, लेकिन ये मैटर करता है कि कब और कितना खा रहे हैं। Number four, home made weight loss drink या ग्रीन टी तो पी रहे हैं, मैटर ये करता है कि कब पी रहे हैं। नंबर फाइव, आधी रोटी खा रहे हैं घर के सालन के साथ, ये मैटर करता है कि वो रोटी किस मटेरियल की है। नंबर सिक्स, फ्रूट अगर आप खा रहे हैं तो अच्छी बात है, मैटर ये करता है कि कौन कौन से खा रहे हैं जो weight loss में हेल्प करते हैं। नंबर सेवन, ब्रेकफास्ट और लंच का मसला नहीं है, मैटर ये करता है कि रात को सोने से पहले डिनर क्या कर रहे हैं। नंबर एट, डाइटिंग कर रहे हैं तो क्या अपनी बॉडी टाइप के मुताबिक कर रहे हैं। नंबर नाइन, हर एक की एज के मुताबिक, वेट के मुताबिक, हाइट के मुताबिक, उसकी मेडिकल कंडीशन के मुताबिक उसकी डाइट डिफरेंट है, उसकी exercise डिफरेंट है। नंबर टेन, exercise और वॉक कर रहे हैं अच्छी बात है, मैटर ये करता है कि किस टाइम कर रहे हैं। जो इंसान इरादा करके आज डाइटिंग नहीं ना स्टार्ट कर सकता वो कल भी नहीं कर सकता। प्लान बनाता रहेगा, वक्त निकलता रहेगा, वेट बढ़ता रहेगा, लेकिन शर्म कभी नहीं करेगा। मैं हमेशा एक चीज कहता हूं कि उस वक्त से डरें जब आप डॉक्टर के हत्थे चढ़ गए, फिर आपकी डाइटिंग वाली जिंदगी नहीं परहेज वाली जिंदगी स्टार्ट हो जाएगी। इससे पहले कि बीमारियां आप पे अटैक कर दें, आप बीमारियों पे अटैक करते हैं। और बीमारियों पे अटैक करने का एक ही तरीका है, अच्छी diet, regular exercise, regular walk. चाहे कोई डॉक्टर है, चाहे कोई इंजीनियर है, चाहे कोई पढ़ा लिखा है, चाहे कोई अनपढ़ है, चाहे कोई दुनिया का सबसे अमीर आदमी है, चाहे कोई दुनिया का सबसे गरीब आदमी है, हम सब fitness के मोहताज हैं। fitness हमारी मोहताज नहीं है और हमें एक दिन इसकी मोहताजी पड़नी है, क्योंकि जैसे जैसे इंसान की एज बढ़ रही होती है, इसकी स्किन लटक रही होती है, दिमाग कमजोर पड़ रहा होता है, ज्वाइंट्स वीक हो रहे होते हैं, और यही फायदा देख के बीमारियां आप पे अटैक कर देती हैं। लेकिन अगर आपने अपने आप को exercise और वॉक के जरिए, अच्छी डाइट के जरिए फिट रखा होगा, मजबूत रखा होगा, तो आप हमेशा बीमारियों के ऊपर ही रहोगे, ना कि बीमारियां आपके ऊपर रहें। मजीद अच्छी इंफॉर्मेशन लेके आता रहूंगा जिसमें आपका फायदा है। मैं वकास और आप देख रहे हैं fitness for everyone. अब तक के लिए इतना हाफिज़।